आइए कहानी वाचन के माध्यम से बच्चों में पढ़ने के कौशल को बढ़ाएं। ऐसी कहानियों के लिए सब्सक्राइब करें और हमसे जुड़े रहें। एक बार जंगल में जानवर पानी के छेद के आसपास इकट्ठे हुए थे। वे उदास थे क्योंकि उनके जंगल में एक नया शेर रहने के लिए आ गया था। ये शेर भयानक दबंग था। उसने हाथी की सूंड को गांठ में बांध दिया और गैंडे के सींग पर फल रख दिए। शेर ने जिराफ के बिंदुओं को जोड़ने का खेल भी खेला और मजेदार तस्वीरें बनाईं। जानवर यह चर्चा करने के लिए मिले कि वे शेर से कैसे छुटकारा पा सकते हैं। एक पेड़ पर बैठा एक बंदर सुन रहा था। वो हंसने लगा। तुम हंस क्यों रहे हो? जानवरों ने पूछा। मैं हंस रहा हूं क्योंकि तुम सब शेर से डरते हो। मैं उससे नहीं डरता। वो वर्षों से मेरे लिए काम कर रहा है, बंदर ने कहा। शेर बंदर को खोजने के लिए दौड़ पड़ा। पानी के कुंड से दूर बंदर रास्ते के बीच में बैठा था। जब शेर ने बंदर को देखा तो वो उसके पास दौड़ा और गुर्राया। जानवरों ने मुझसे कहा कि तुमने कहा था कि तुम मुझसे डरते नहीं हो और मैंने तुम्हारे लिए काम किया है। मैंने उनसे ऐसा नहीं कहा, दोस्त। मैंने उनसे कहा कि मैं तुमसे डरता हूँ और मेरी इच्छा है कि मैं तुम्हारे लिए काम कर सकूं। बंदर ने उत्तर दिया। आओ, शेर, चलो उन मूर्ख जानवरों से पूछो कि सच्चाई क्या है। सुनिश्चित कर लो, बंदर ने कहा। उन्होंने पानी के छेद की ओर जाने वाले रास्ते पर चलना शुरू किया।
वे कुछ ही कदम आगे बढ़े थे कि बंदर ने उनका पैर पकड़ लिया और रोने लगा। क्या हुआ? सिंह गुर्राया। मैंने एक तेज चट्टान पर कदम रखा। मुझे लगता है कि मैं तुम्हारे साथ नहीं चल सकता। बंदर ने कहा। तुम्हें सभी जानवरों को बताना होगा कि तुम वास्तव में मुझसे डरते हो, शेर ने कहा। बंदर ने उत्तर दिया। ठीक है, अगर आप मुझे अपनी पीठ पर सवारी करने देंगे तो मैं ऐसा कर सकता हूँ। शेर मान गया और बंदर शेर की पीठ पर चढ़ गया और रास्ते पर चलने लगा। अभी वे कुछ ही कदम चले थे कि बंदर चिल्ला उठा। अब क्या है? शेर ने पूछा। मुझे आपकी पीठ पर बैठने में कठिनाई हो रही है। ये बहुत ढेलेदार है। अगर मेरे पास काठी होती तो अच्छा होता, बंदर ने कहा। शेर ने बंदर को ताड़ के पत्तों से काठी बनाने में मदद की। बंदर काठी पर बैठ गया और बोला, ये बहुत अच्छा है, चलो चलें। अभी वे कुछ ही कदम चले थे कि बंदर चिल्ला उठा। अब क्या हुआ? सिंह गुर्राया। मुझे काठी से गिरने का डर लग रहा है। अगर मेरे पास पकड़ने के लिए कुछ होता तो अच्छा होता। बंदर ने कहा। शेर ने बंदर को उसके गले में कुछ लताएँ बांधने में मदद की। ये बहुत बेहतर है, चलो चलते हैं। जैसे ही बंदर और शेर पानी के छेद के करीब पहुँचे, बंदर काठी में ऊँचा उठ गया, बेलों को पकड़ लिया। शेर को पत्तेदार शाखा से मार दिया और चिल्लाया, हाँ, भागो, तेज भागो।
भय के कारण शेर बहुत तेज दौड़ा। वो इतनी तेजी से भागा कि वो ठीक पानी के गड्ढे के पास होकर भागा, जहाँ सभी जानवर इकट्ठे थे। आओ आलसी शेर, यह आराम करने का समय नहीं है। बंदर चिल्लाया। शेर की पीठ पर बंदर को देखकर सभी जानवर हंसने लगे। जैसे ही वे जलाशय के पास से गुजरे, बंदर सिंह की पीठ से झूलकर पेड़ों पर जा पहुँचा। रास्ते में भागते ही शेर के कानों में जानवरों की हँसी गूंज उठी। वो जंगल के उस हिस्से में कभी वापस नहीं आया। हो सकता है वो अभी भी दौड़ रहा हो। एक और चतुर बंदर अभी भी हंस रहा हो।